दोस्तों चंद्रियान 2 को लेकर अभी तक बहुत सारे न्यूज आपने देखे होंगे लेकिन अभी तक आपको ए मालूम नहीं चला होगा कि चंद्रियान 2 से संपर्ख हो पाया है या नहीं तो क्या आप जानना चाहेंगे कि चंद्रियान 2 से संपर्ख हुआ है या नहीं अगर जानना चाहते हैं तो परजापती न्यूज आपको बताएगा इस वीडियो में कि चंद्रियान 2 से संपर्क हुआ है या नहीं और चंद्रियान 2 के बारे में कुछ डीटेल में जानकारी भी मिलेगा तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए चलिए आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आपको बता दूँ वीडियो के नीचे एक रेट कलर का सस्क्राइब बटन दिख रहा होगा उस पे क्लिक करके सस्क्राइब कर लें और साइट में बैल का आइकॉन दिख रहा होगा उस पे भी क्लिक कर लें और दोस्तो वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाए और वीडियो को से भारत की मिशन चंद्रियान 2 के दोरान चंद्रमा पर सौफ्ट लेंडिंग से ठीक पहले लेंडर विक्रम से मिशन कंट्रोल का संपर्क तूट गया था लगभग एक हपते का समय बीच जाने के बाद विक्रम से फिर से संपर्क इस्थापित करने की उमीदे धीरे धीरे धुनली पड़ती जा रही है लेकिन दोस्तो इस्रो ने दावा किया है कि हम चंद्रियान 2 से जल से जल संपर्क कर लेंगे आपको बता दे इंडियन स्पेस रिसर्ट सेंटर इस रो चांद की सतय पर विक्रम से संपर्क करने की आखरी कोसिस में लगा हुआ है तादे कि यदि ये सॉफ्ट लेंडिंग करने में सफल रहता तो इसके भीतर से रोवर बाहर निकलता और चांद की सतय पर विग्यानिक परियोग को अंजाम देता लेंडर को चांद की सतय पर सॉफ्ट लेंडिंग के लिए डिजाइन किया गया है इसके भीतर बंद रोवर का जीवन काल एक चंदर दिवसी यानी की धर्ती के 14 दिन के बराबर है 7 सितंबर के घटना के बाद से लगभग एक सपता निकल चुका है अब इसरो के पास मातर एक सपता सेस बचा हुआ है जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना इसरो के पास सिर्फ एक हपते का समय है देखते हैं इस एक हपते में क्या होता है अब तक इस्थापित नहीं हो पाया संपर्क इसरो ने कहा था कि वह 14 दिन तक लेंडर से संपर्क साथने की कोसिस करता रहेगा भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगटन के वेग्यानों को की तमाम कोसिस के वावजूद लेंडर से अब तक संपर्क इस्थापित नहीं हो पाया है हाला कि चंद्रियान 2 के और्बिटर ने अड लेंडिंग के कारण टेढ़े हुए लेंडर का पता लगा लिया है और इसकी धर्मल इमेज भी भेजी थी भारत के अंत्रिक्ष वेग्यानिक लेंडर से संपर्क साथने की हर रोज कोसिस कर रहे हैं लेकिन प्रते गुजरते दिन के साथ संभावनाय कम होती जा रही है इसरो के एक अधिकारी ने कहा आप कल्पना कर सकते हैं कि हर गुजरते गंटे के साथ कम मुश्किल होता जा रहा है बैटरी में उपलप उर्जा खतम होती जा रही है और इसके उर्जा हासिल करने तथा परिचालन के लिए कुछ नहीं बचेगा और साती सात उन्होंने कहा कि परते गुजरते मिनट के साथ इस्थित केवल जटील होती जा रही है बिक्रम से संपर्क इस्थापित होने की संभावना कम होती जा रही है या पूछे जाने पर कि क्या संपर्क इस्थापित होने की थोड़ी बहुत संभावना है अधिकारी ने कहा यह काफी दूर की बात है यहां इस्थिर इसरो टेलिमेटरी ट्रेकिंग एंड कमांड नेटवर्क में एक टीम ने लेंडर से पुन संपर्क करने का लगतार कोसिस कर रहा है लेकिन दोस्तो आपको बता दें चंद्रियान टू से अभी तक संपर्क नहीं हो पाया है लेकिन इसरो के टीम लगतार कोसिस कर रही है कि चंद्रियान टू से संपर्क हो जाए दोस्तो आप सभी लोग प्रजापती न्यूज से जुड़े रहें आपको हर एक ट्रेंडिंग न्यूज मिलते रहेगा आपको बता दें प्रजापती न्यूज चैनल हर एक देश दुनिया की न्यूज देने वाला चैनल आपको पल-पल का न्यूज देते रहेगा इसलिए आप सभी लोग प्रजापती न्यूस से जुड़े रहें दोस्तो चंद्रियान 2 के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और दोस्तो वीडियो को एक लाइक तो जरूर करतें जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े और आपको अच्छी अच्छी जानकारी देते रहें मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ तब तक जै हिंज जै भारत दोस्तो आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही है देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें दोनों वीडियो काफी अच्छी है